इस एडिटोरियल में हम बात करने वाले हैं भारत में कोरोना वायरस वैक्सीनेशन की स्थिति के संबंध में। Faster Sooner, कि भाई ठीक है ये जो वैक्सीनेशन का प्रोग्राम चल रहा है ये फास्ट चल रहा है, लेकिन इसके और ज़्यादा फास्ट किए जाने की ज़रूरत है। Sooner कि भाई और ज़्यादा जल्दी किए जाने की ज़रूरत है ना। सून का मतलब है जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी। तो कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो इंडिया में चल रहा है उसे और फास्ट और और जल्दी करने की ज़रूरत है। इंडिया हैज़ the wherewithal. अब ये जो शब्द लिखा हुआ है ना the wherewithal, इस the wherewithal का मतलब होता है पैसा, मनी, जो कि किसी विशेष उद्देश्य के लिए आवश्यक होता है, उसे हम बोलते हैं the wherewithal. कि भाई इंडिया के पास संसाधन है, इंडिया के पास पैसा है, टू शार्पली कि तीव्रता के साथ एक्सेलरेट, एक्सेलरेट का मतलब होता है बढ़ाना और ज़्यादा तेजी लाना, डेली वैक्सीनेशन रेट। कि भाई एडिट, एडिटोरियल बताता है कि इंडिया हैज़ the wherewithal, कि भाई भारत के पास पैसा है या फिर संसाधन है कि भारत जो है तीव्रता के साथ डेली जो वैक्सीनेशन है उसकी जो रेट है, उसकी जो दर है, उसको और ज़्यादा बढ़ा सके, यानी कि वैक्सीनेशन को, वैक्सीनेशन और ज़्यादा बढ़ाया जा सके। Just three weeks after it rolled out, देखो रोल आउट का मतलब होता है किसी योजना को सार्वजनिक रूप से सामने लेके आना, रोल बैक का मतलब किसी योजना को वापस ले लेना। तो just three weeks after it rolled out the second phase of the mass vaccination programme. Mass vaccination programme का मतलब है यहाँ पे कि वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो कि एक मतलब बड़े स्तर पे है ना, एक तरीके से जनता के लिए है, व्यापक स्तर पे है। तो तीन सप्ताह हुए हैं, जस्ट थ्री वीक्स आफ्टर, कि बस तीन सप्ताह के बाद में, किसको हुए हैं तीन सप्ताह, it rolled out the second phase, कि भाई दूसरे चरण की वैक्सीनेशन को स्टार्ट किया गया भारत में, कि कोरोना वायरस वैक्सीन के दो डोज लगाने, एक डोज काफ़ी पहले लगा दिया गया था और अब ये दूसरा डोज भी स्टार्ट कर दिया गया है, इसके जस्ट तीन सप्ताह हुए हैं अभी। तो ये जो दूसरा डोज स्टार्ट किया किन किन लोगों के लिए किया गया है ये प्रोग्राम है ना, for people above sixty years and those above forty five years, कि उन लोगों के लिए किया गया है प्रोग्राम, वे लोग जो कि साठ वर्ष से अधिक उम्र के हैं या फिर ऐसे लोग जो पैंतालीस साल से अधिक उम्र के हैं विथ कोमॉर्बिडिटीज़। कोमॉर्बिडिटीज़ का मतलब होता है एक से अधिक बीमारी होना, यानी कि पैंतालीस साल से अधिक उम्र के ऐसे व्यक्ति जिनको एक से ज़्यादा बीमारी है, है ना, या फिर साठ साल से अधिक उम्र के व्यक्ति है ना, जिनके लिए ये वैक्सीनेशन प्रोग्राम लाया गया है। और सेकेंड फेज है ना, दूसरा चरण लाया गया है, इसको तीन सप्ताह हो गए हैं। अब भारत ने क्या किया है, इंडिया हैज, है ना, ये हुआ इंडिया हैज now undertaken, अब भारत ने इस बात की जिम्मेदारी ली है, India has now undertaken course correction.
कोर्स करेक्शन का मतलब होता है अपने प्लान में करेक्शन करना, है ना। India has now undertaken course correction का मतलब है कि भाई जो आपका प्लान है उस प्लान में कुछ संशोधन करना। तो अब भारत ने अपने प्लान में क्या संशोधन किया है? ये संशोधन किया है to vaccinate anyone above 45 years, कि भारत ने तय किया है कि किसी को भी जो है टीका लगाया जाए जो कि 45 साल से अधिक उम्र के हैं, इमटेरियल ऑफ, बिना इस बात की परवाह किए, of comorbidities status from April one. एक अप्रैल से भारत ने तय किया है कि 45 साल से अधिक उम्र का कोई भी व्यक्ति है तो बिना ये देखे कि उसे कॉमॉर्बिडिटी है या नहीं है, उसे कोरोना वायरस का टीका लगाया जाए। यानी कि बिना इस बात की परवाह किए कि उसे एक से अधिक बीमारी है या नहीं है, 45 साल से अधिक उम्र के प्रत्येक व्यक्ति को एक अप्रैल से कोरोना वायरस का टीका लगाया जाए। तो by following the UK model of vaccination, कि भाई जो यूनाइटेड किंगडम है इसका जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम का मॉडल है उसको फॉलो करते हुए, उसका अनुसरण करते हुए, बेस्ड ऑन एज बैंड्स, भाई यूके ने क्या मॉडल अपनाया है कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए? उन्होंने क्या है एज बैंड बनाए हैं कि भाई इतने से इतने एज, कि भाई 45 से 60 है ना, 30 से 45, इस तरह के कुछ एज बैंड उन्होंने निर्धारित किए हैं। रेदर देन यानी के बजाय, की तुलना में, ऑन कॉमॉर्बिडिटीज़, कि भाई यूके ने कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए ये मॉडल नहीं अपनाया। कौन सा मॉडल? कॉमॉर्बिडिटीज़ वाला, कि भाई कॉमॉर्बिडिटीज़ का मतलब है कि भाई इस व्यक्ति को प्राथमिकता दी जानी चाहिए, किस व्यक्ति को? जिसे एक से अधिक बीमारी है। तो यूके ने मॉडल अपनाया है एज बैंड का, उन्होंने एज निर्धारित कर दी कि भाई सबसे पहले इस एज ग्रुप को कोरोना वायरस का टीका लगाया जाएगा, इसके बाद में इस एज ग्रुप को। तो भारत ने भी इसी मॉडल को अपनाते हुए अपना ये नई योजना, या फिर आप कह सकते हो कि नया संशोधन भारत ने किया है अपने कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम में। तो इस प्रोग्राम से क्या होगा? मिलियंस वुड बिकम एलिजिबल, लाखों की संख्या में लोग कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए योग्य हो जाएंगे, एलिजिबल हो जाएंगे ना। अब देखो यहाँ पे हमने वुड का प्रयोग किया है, तो जब भी हम हमारा कोई ओपिनियन एक्सप्रेस करना चाहते हैं, कोई इमेजिनेशन कि ऐसा हो जाएगा, तब हम उसके लिए विल की जगह वुड का प्रयोग करते हैं। तो एडिटोरियल देखो अपना ओपिनियन देना चाह रहा है कि भाई भारत भी क्या कर रहा है, यूके का मॉडल फॉलो कर रहा है, तो इसके माध्यम से अब क्या होगा, इसके माध्यम से ये होगा कि लाखों लोग जो है वो एलिजिबल हो जाएंगे टू रिसीव, प्राप्त करने के। ये स्पेलिंग देख लेना बिल्कुल ध्यान से, ये रिसीव है ना, बहुत ही छोटी स्पेलिंग है, लेकिन आती है स्पेलिंग मिस्टेक में पूछते हैं इसे, ये पता नहीं चलता कि ई आएगा पहले या आई आएगा, या फिर आई आएगा पहले या ई आएगा। ये जो रिसीव की स्पेलिंग है ना, बिल्कुल बहुत ढंग से देखना इसे, है ना। Eligible to receive the vaccine and be fully protected. तो इस नए प्रोग्राम से भारत की ये जो नई नीति है, इसके माध्यम से लाखों लोग कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, है ना, वे उसको प्राप्त कर पाएंगे वैक्सीन को और पूरी तरीके से अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएंगे ना, एंड बी फुली प्रोटेक्टेड, है ना, कि भाई उनको पूरी तरीके से बचाया जा सकेगा, पूरी तरह से उनको प्रोटेक्ट किया जा सकेगा। आगे देखते हैं।
इंडीड, वास्तव में, really, people with comorbidities are at greater risk of becoming critically ill and even dying. Indeed, वास्तव में, पीपल विद कॉमॉर्बिडिटीज, कि भाई ऐसे लोग जिनको कि एक से अधिक बीमारियां हैं उनको ज़्यादा खतरा है, are at greater risk of becoming critically ill, कि भाई जिनको कॉमॉर्बिडिटीज़ है, एक से ज़्यादा बीमारी है, वे बहुत ही ज़्यादा, मतलब बहुत ही घातक रूप से वे बीमार पड़ सकते हैं, है ना, उनको इस बात का खतरा है of becoming critical ill and even dying, यहाँ तक कि उनको मरने का भी खतरा है कि भाई जो कॉमॉर्बिड, कॉमॉर्बिडिटीज़ से ग्रसित व्यक्ति हैं, जिन्हें एक से ज़्यादा बीमारी है, उनको ये रिस्क ज़्यादा है, उनको ये खतरा ज़्यादा है कि वो बहुत ही भयानक रूप से बीमार पड़ सकते हैं या कि मर भी सकते हैं। हाउएवर, हालांकि, the list of comorbidities that made a person eligible, हालांकि द लिस्ट ऑफ कॉमॉर्बिडिटीज़, कि भाई हम जो सूची बनाते हैं ना कि किन को कॉमॉर्बिडिटीज़ है, किन को कॉमॉर्बिडिटीज़ नहीं है, है ना, उसी के आधार पे हम ये तय करते हैं कि भाई कौन व्यक्ति कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए योग्य है और कौन व्यक्ति योग्य नहीं है। Was not only highly restrictive, तो ये जो लिस्ट हम तैयार कर रहे थे अभी तक कि कॉमॉर्बिडिटीज़ वाले व्यक्ति कौन-कौन हैं और जिनको कॉमॉर्बिडिटीज़ है उन्हीं को हम योग्य मान रहे थे कि भाई पहले इनको वैक्सीन लगाई जाए, तो इसके माध्यम से क्या हो रहा था, was not only highly restrictive, कि रेस्ट्रिक्टिव का मतलब क्या होता है कि भाई जो आपको लिमिट, आपको एक तरीके से प्रतिबंधात्मक ले, है ना, रेस्ट्रिक्टिव को आप कह सकते हो कि भाई आपको क्या करे, एक तरीके से आपकी फ्रीडम को रोक दे वो, है ना, but also focused on multiple comorbidities. तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई इसके चलते काफ़ी प्रतिबंधात्मक थी हमारी ये नीति कि कॉमॉर्बिडिटीज़ वाले व्यक्ति का पता लगाना और उसे फिर कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए योग्य मानना, है ना। तो इसके माध्यम से क्या था, काफ़ी लिमिटेड हो गया था काम, काफ़ी कम व्यक्ति हमारे पास में रह गए थे, है ना, कि जिनको कॉमॉर्बिडिटीज़ है, but also focused on multiple comorbidities. और ये जो हम लिस्ट बना रहे थे पहले कि कॉमॉर्बिडिटीज़ वाले व्यक्ति के, तो ये लिस्ट इस बात पे भी केंद्रित थी कि किन्हें ज़्यादा से ज़्यादा कॉमॉर्बिडिटीज़ है ना, कि भाई एक तो हो सकता है किसी को सिर्फ दो बीमारी, एक हो सकता है किसी को तीन है, किसी को पाँच है, तो पाँच वाले व्यक्ति को हम पहले देख रहे थे ना। And that too of severe nature, और हम क्या देख रहे थे कि हम ये देख रहे थे कि मल्टीपल कॉमॉर्बिडिटीज़ किन किन को है, मतलब एक से ज़्यादा या दो तीन चार बीमारियां किन किन को है। And that too of severe nature, severe का मतलब है गंभीर। और हम ये देख रहे थे कि ठीक है कॉमॉर्बिडिटीज़ है व्यक्ति को, लेकिन अब कॉमॉर्बिडिटीज़ में भी कौन सा व्यक्ति है जिसे ज़्यादा गंभीर बीमारी है ना, कि भाई किसी को हो सकता है कैंसर है, है ना, इस तरह की ज़्यादा और गंभीर बीमारियों को देख रहे थे और इसके बाद में हम डिसाइड कर रहे थे।
Also the need for a medical certificate. इसके बाद में हम देखो क्या कर रहे थे, अगर ठीक है किसी व्यक्ति ने कहा कि भाई मुझे कॉमॉर्बिडिटीज़ है, मुझे एक से ज़्यादा बीमारी है और मुझे कोरोना वायरस वैक्सीन चाहिए, तो फिर हम क्या कर रहे थे, also the need for a medical certificate, कि भाई एक मेडिकल सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत थी। मींट, उसका मतलब क्या था कि भाई आपको कॉमॉर्बिडिटीज़ है, इसका, इसको हम माने कैसे, मेडिकल सर्टिफिकेट होना चाहिए ना आपके पास कि हाँ भाई ये देखो मुझे ये बीमारी भी है, मुझे ये बीमारी भी है, मुझे लीवर की बीमारी है, या फिर मुझे ये अस्थमा है या फलाना फलाना बीमारी। तो उसको तो ये यही यहाँ पे लिखा हुआ है कि भाई मेडिकल सर्टिफिकेट की ज़रूरत होने का मतलब ये था that vaccinating as many people as quickly as possible was unachievable. अब देखो भाई, आप तो सबसे पहले तो ये चेक करोगे कि किसको कॉमॉर्बिडिटीज़ है, इसके बाद ये चेक करोगे कि किसे गंभीर कॉमॉर्बिडिटीज़ है, इसके बाद मेडिकल सर्टिफिकेट भी मांगोगे। इन सब का मतलब क्या था? इन सब का मतलब ये था कि टीकाकरण करना, वैक्सीनेट करना, as many people as quickly as possible, कि जितनी शीघ्रता से हो, मतलब एज क्विकली एज पॉसिबल, कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी संभव करना। क्या संभव करना? टीका लगाना। ये अनअचीवेबल था कि भाई इसको आप कर नहीं सकते कि भाई एक और तो आप इतनी जानकारी चेक कर रहे हो कि किसे कॉमॉर्बिडिटीज़ है, किसे गंभीर नेचर की कॉमॉर्बिडिटीज़ है, इसके बाद में मेडिकल सर्टिफिकेट भी चाहिए, तो फिर आप चाहते हो कि कोरोना वायरस वैक्सीन का प्रो-, प्रोग्राम जो है जल्द से जल्द हो सके, तो ये अनअचीवेबल था, है ना। फिर आप इतनी जल्दी उसे प्राप्त नहीं कर सकते अपने आपका जो भी लक्ष्य है उसे, है ना, इतनी सारी अगर फॉर्मेलिटीज़ बीच में रहेंगी तो। सिंस अ वास्ट मेजोरिटी, है ना, वास्ट का मत-, वास्ट मेजोरिटी का मतलब है एक विशाल संख्या, है ना। Since a vast majority particularly the poor and those in rural areas. Since a vast majority, चूंकि एक जो गम, मतलब एक आप कह सकते हो कि विशाल लोगों की जो संख्या है, खास करके जो गरीब लोग हैं, and those in rural areas, और खास करके जो ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोग हैं, आर इग्नोरेंट ऑफ, ये इग्नोर के साथ में आता है ऑफ प्रीपोजिशन, है ना, कि भाई आपको इसकी जानकारी नहीं है ना, अज्ञानता में होना। Are ignorant of their underlying disease, underlying का मतलब है निहित होना, कि भाई कई गरीब लोग ऐसे हैं जो ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, उनको पता ही नहीं है कि उनके अंदर क्या कौन-कौन सी बीमारियां हैं। हो सकता है उन्हें अस्थमा हो, उनकी किडनी खराब हो, उनका लीवर खराब हो, तो वे अज्ञानता में है ना। कई लोगों को तो पता ही नहीं है कि मुझे एक से ज़्यादा बीमारियां हैं भी, और खास करके ग्रामीण क्षेत्रों में। Are ignorant of their underlying disease, underlying disease का मतलब है कि क्या बीमारी उनके अंदर बनी हुई है, कई लोगों को तो ये पता ही नहीं है, खास करके ग्रामीण क्षेत्रों में। द डिसीजन, तो अब भारत सरकार ने जो डिसीजन लिया है, हालांकि देरी से लिया है, दो बिलेटेड, बिलेटेड का मतलब है देरी से जो आता है ना उसको बोलते हैं, है ना, कि भाई ठीक है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने जो डिसीजन लिया है, हालांकि देरी से आया है, क्या डिसीजन लिया है भारत सरकार ने? To make comorbidities redundant for a vaccine. Bharat सरकार ने डिसीजन लिया है कि अगर किसी को कोरोना वायरस की वैक्सीन की ज़रूरत है तो उसके लिए क्या किया गया है, जो कॉमॉर्बिडिटीज़ है इसे अनावश्यक बना दिया है भारत सरकार ने। रिडंडेंट, रिडंडेंट का मतलब होता है किसी चीज़ को अनावश्यक बना देना। तो पहले कॉमॉर्बिडिटीज़ जो थी, यानी कि एक से ज़्यादा बीमारी होना आपके लिए ज़रूरी था, अब इसको अनावश्यक बना दिया गया है ना। तो ये जो डिसीजन भारत सरकार ने लिया है is commendable, यह प्रशंसनीय है, यह प्रशंसा करने योग्य है, यह स्वागत करने योग्य है। आगे देखते हैं, as vaccines are a tool, editorial कहता है कि हम ये देखते हैं कि भाई वैक्सीन क्या है, एक टूल है, एक उपकरण है टू प्रमोट हेल्थ इक्विटी, ताकि प्रमोट करना मतलब प्रसार करना, ताकि जो स्वास्थ्य से संबंधित निष्पक्षता है उसे बढ़ाया जा सके। All attempts should be made, कि सारे के सारे प्रयास किए जाने चाहिए to remove any artificial barriers, कि किसी भी तरह का अगर कृत्रिम व्यवधान आता है तो उसे हटाने के पूरे की पूरे प्रयास किए जाने चाहिए ना, लोगों की हेल्थ इक्विटी पाने के लिए ना, हेल्थ की दृष्टि से अगर हम बात करें तो निष्पक्षता पाने के लिए जो भी कृत्रिम बाधाएं हैं उनको दूर किया जाना चाहिए, मोर सो, और ज़्यादा इसलिए भी की जानी चाहिए more so when several states, कि भाई कई जो राज्य हैं आर विटनेसिंग, वे इस बात को देख रहे हैं, a surge in cases, surge का मतलब है बढ़ोतरी, इन केसेस, कि भाई कई राज्यों में इस बात को देखा जा रहा है कि कोरोना वायरस के केसेस में बढ़ोतरी हो रही है, तो इसलिए भी ज़रूरी है कि कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम के दौरान जो भी आर्टिफिशियल बैरियर्स आते हैं उनको हटाने के लिए, उनको रिमूव करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास किए जाने चाहिए। वाइल हेजिटेंसी टुवार्ड्स, हेजिटेंसी का मतलब होता है हिचकिचाहट, टुवार्ड्स की ओर, the two available vaccines was partly responsible for the low uptake initially. While भाई लोगों के मन में हिचकिचाहट थी, है ना, किस किस ओर थी लोगों के टुवार्ड्स, किस ओर थी वो हिचकिचाहट, towards the two available vaccine, कि दो वैक्सीन्स कोरोना वायरस की जो कि उपलब्ध हैं उनको लेकर लोगों में हिचकिचाहट थी। वो क्यों थी? वो जो हिचकिचाहट बनी हुई थी ना, वो हिचकिचाहट कुछ हद तक रिस्पॉन्सिबल थी, आंशिक रूप से जिम्मेदार थी। किस बात के लिए? For the low uptake initially, कि प्रारंभिक रूप से, अपटेक का मतलब है उछाल आना, तेजी आना, कि भाई कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम में शुरुआत में हमें क्या देखने को मिला, बहुत ही मंद रहा ये प्रोग्राम, है ना, कि भाई शुरुआत में इतनी ज़्यादा उछाल हमें देखने को नहीं मिला। तो वो इसलिए नहीं देखने को मिला कि लोगों के मन में अवेलेबल वैक्सीन्स जो हैं उन वैक्सीन्स को लेकर लोगों के मन में डाउट थे। There is now increasing willingness, अब हम क्या देख रहे हैं, इंक्रीजिंग, बढ़ती हुई विलिंगनेस। विलिंगनेस का मतलब होता है किसी भी चीज़ के लिए राजी होना, किसी भी चीज़ के लिए इच्छुक होना, टू गेट वैक्सीनेटेड। अब हम क्या देख रहे हैं कि धीरे धीरे लोग, लोग जो है ना राजी हो रहे हैं, है ना, इंक्रीजिंग विलिंगनेस हमें देखने, इंक्रीजिंग विलिंगनेस हमें देखने को मिल रही है। एक बढ़ती हुई आप कह सकते हो कि विलिंगनेस लोगों की देखने को मिल रही है कि लोग आप खुद चाह रहे हैं टू गेट वैक्सीनेटेड, कि भाई लोग क्या चाह रहे हैं, टू गेट वैक्सीनेटेड, कि हमें टीका लगाया जाए। अब ये धीरे धीरे लोगों में जो है थोड़ा सा आप कह सकते हो कि तेजी आई है।
While 0.8 million doses administered, administer का मतलब होता है किसी औषधि को वितरित करना। तो देखो क्या हुआ, while 0.8 million doses administered on February 25 was the highest before the second phase began, कि कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम के दूसरे चरण की शुरुआत होने से पहले 25 फरवरी जो था वो हाईएस्ट था। किस बात का हाईएस्ट था 25 फरवरी? कि भाई 25 क्या हुआ, 0.8 मिलियन डोजेस एडमिनिस्टर, कि भाई 25 फरवरी को 0.8 मिलियन कोरोना वायरस वैक्सीन की डोज वितरित की गई है ना, ये हाईएस्ट था मतलब है ना कि इसके पहले क्या था 0.7 या 0.6 ऐसा कुछ रहा होगा, लेकिन 25 मिलियन को सर्वाधिक कोरोना वायरस वैक्सीनेशन, कोरोना, सर्वाधिक कोरोना वायरस वैक्सीन की डोज उपलब्ध कराई गई है ना। और इसके बाद में फिर ये दूसरा चरण शुरू हो गया। The numbers have been rising steadily, steadily का मतलब है कि भाई लगातार, धीरे धीरे, है ना, स्टीडली का मतलब है धीरे धीरे। The numbers have been rising steadily thereafter, कि उसके बाद हम क्या देख रहे हैं कि भाई 25 फरवरी के बाद में दूसरे चरण की शुरुआत हुई कोरोना वायरस वैक्सीन की। अब धीरे धीरे ये जो आंकड़ा है धीरे धीरे बढ़ रहा है। The numbers have been rising steadily thereafter, है ना, स्टीडली मतलब कि भाई धीरे धीरे जो है ये आंकड़ा बढ़ रहा है धीरे धीरे। Increasing the gap between two Covishield doses partly addresses vaccine shortage. Increasing the gap between two Covishield doses, कि भाई ये जो कोरोना वायरस की एक तरह से आप वैक्सीन है, कोविशील्ड है, है ना, increasing the gap between two Covishield doses, कि भाई आप दो वैक्सीन, दो डोज देने पड़ते हैं ना, जैसे कि कोविशील्ड है तो एक डोज लग गया, अब इसके कुछ दिनों बाद में दूसरा डोज लगेगा। तो एडिटोरियल क्या कहता है कि इस गैप को बढ़ाना, दो डोज आपको दिए जाएंगे कोरोना वायरस वैक्सीन के, लेकिन ये दो जो दो डोज दिए जाएंगे इनके बीच के गैप को बढ़ाना पार्टली आंशिक रूप से समाधान करता है। एड्रेस का मतलब है समाधान करना। वैक्सीन शॉर्टेज, कि भाई वैक्सीन की जो शॉर्टेज है, वैक्सीन की जो कमी है, इसकी भी तो पूर्ति हो जाती है ना, कि भाई आपने क्या किया, दो चरण बना दिए कि एक लग गया अभी, अब दूसरा लगाएंगे दो महीने बाद। तो ये जो दो महीने का टाइम पीरियड है ना, इस टाइम पीरियड से हमें क्या है, टाइम मिल जाता है कि हम उस गैप को भर सकें। किस गैप को भर सकें, कि वैक्सीन जो शॉर्टेज है ना उसकी कमी को पूरा कर सकें। येट फिर भी the seven day rolling average crossed two million doses per day only in the last couple of days. लेकिन पिछले कुछ दौर, पिछले कुछ दिनों की अगर हम बात करें तो हमें क्या देखने को मिला कि सात दिनों का अगर हम ये जो, ए, सात दिनों का अगर हम एवरेज निकालें ना, तो सात दिनों के एवरेज में crossed two million doses per day. आप ये मान सकते हो कि प्रत्येक दिन सात, पिछले सात दिनों का अगर हम एवरेज निकालें तो आप ये मान सकते हो कि आपको क्या देखने कि प्रत्येक दिन हमें ये देखने को मिला कि टू मिलियन कोरोना वायरस की डोजेस लोगों को प्रदान की गई, लोगों को दी गई। एक मिलियन में होते हैं दस लाख, Only about 50.23 million doses have been administered as on March 24. March 24 तक की अगर हम बात करें तो ओनली अबाउट लगभग 50 मिलियन डोजेज जो हैं उनको वितरित किया गया है, है ना। और या फिर आप ये भी कह सकते हो कि लेस देन 4 डोजेज पर 100 पीपल, कि भारत की जनसंख्या के हिसाब से अगर हम बात करें तो 100 लोगों पर 4 डोज से भी कम डोज दी गई है और लेस देन 4 डोजेस पर हन-, पर 100 पीपल, है ना। कि भाई अगर आप 100 लोगों पे बात करो तो 4 डोज भी नहीं मिल पाई है ना, 4 डोज से भी कम डोज मिली है पर 100 पीपल पे। The vaccination programme has also been witnessing कि ल्यूक वार्म पार्टिसिपेशन, ल्यूक वार्म का मतलब होता है कुनकुना, पार्टिसिपेशन का मतलब है भागीदारी बाय प्राइवेट मेडिकल फैसिलिटीज। कि भाई ये जो कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम है इसमें ये इस वैक्सीनेशन प्रोग्राम के दौरान ये भी देखा जा रहा है, हमें क्या, क्या, क्या देखने को मिल रहा है, ल्यूक वार्म पार्टिसिपेशन, कि भाई कुनकुना पार्टिसिपेशन, यानी कि ये जो प्राइवेट मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं ना, प्राइवेट हॉस्पिटल हैं या जो प्राइवेट मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं, उनकी ओर से कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम में बिल्कुल एक्टिव पार्टिसिपेशन उनका देखने को नहीं मिल रहा। The reason for this, इसका कारण है बिसाइड्स, बिसाइड्स मतलब के अलावा, कि भाई ये तो कारण है ही, बिसाइड्स। देखो एक शब्द और होता है B E S I D E, इस बिसाइड का मतलब होता है के बगल में, है ना। तो ध्यान रखना भाई क्या होता है कि ये जो कॉमन एरर्स आती है अपनी, या फिल इन the blanks आते हैं, या फिर सेंटेंस इंप्रूवमेंट आते हैं ना कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, उनमें छोटी-छोटी बातें बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं ना, तो ध्यान में रखना। The reason for this besides the slow pace of expansion in some states, भाई देखो कोरोना एक्सपेंशन का मतलब है विस्तार, कि कोरोना वायरस वैक्सीन जो है उसके विस्तार की जो रफ्तार है, पेस का मतलब होता है रफ्तार, वो काफ़ी स्लो है। कई राज्यों में कोरोना वायरस वैक्सीन की जो रफ्तार है, है ना, कि भाई कोरोना वायरस वैक्सीन का प्रोग्राम जो है उसकी रफ्तार जो है वो काफ़ी धीमी है। इसके अलावा बिसाइड्स यानी इसके अलावा नीड टू बी फिक्स्ड, है ना। तो यही डिटेल कह रहा है कि भाई एक तो क्या है कि प्राइवेट मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं उनकी भागीदारी कम है, इसके अलावा कई राज्य हैं, वे राज्य क्या कर रहे हैं, उन राज्यों में कोरोना वायरस वैक्सीन की जो स्पीड होनी चाहिए उतनी स्पीड नहीं है, तो इनको फिक्स किए जाने की ज़रूरत है, इसको सॉल्व किए जाने की ज़रूरत है, नीड टू बी फिक्स्ड, इनको सॉल्व किए जाने की ज़रूरत है। दो यद्यपि द कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन, है ना, कि भाई ये जो कोविड नाइन्टीन का टीकाकरण है विच टारगेट्स एडल्ट, कि भाई ये जो कोविड नाइन्टीन का जो टीकाकरण प्रोग्राम है, है ना, इसमें प्रमुख टारगेट है हमारा एडल्ट, है ना, जो वयस्क लोग हैं, यानी कि जो बड़ी उम्र के लोग हैं उनको मेन हम टारगेट बना रहे हैं इस वैक्सीनेशन प्रोग्राम के दौरान। Is vastly different from the universal immunization programme. तो ये जो प्रोग्राम हमारा चल रहा है कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का, यह बहुत ही व्यापक रूप से अलग है, है ना, वास्टली डिफरेंट है ना, बहुत ही विशाल रूप से अलग है। किस चीज़ से? Universal immunisation programme. देखो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम का मतलब होता है सार्वभौमिक प्रतिरक्षीकरण कार्यक्रम, है ना। सार्वभौमिक प्रतिरक्षीकरण कार्यक्रम का मतलब हुआ कि भाई सभी लोगों को, सभी लोगों को क्या करें हम, एक तरीके से, अ, अ, इम्यूनिटी प्रोवाइड कराएं, सभी लोगों को इम्यूनिटी प्रोवाइड कराएं। India has the wherewithal, editorial क्या कहता है कि भाई भारत के पास वो पैसा है। The wherewithal का मतलब मैंने आपको बताया था मनी, the wherewithal का मतलब होता है मनी जो किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए आवश्यक होती है। तो यानी कि भारत के पास संसाधन है, भारत के पास पैसा है टू एक्सिलरेट, बढ़ाने के लिए, किस चीज़ को बढ़ाने के लिए, the daily vaccination rate, कि भाई डेली जो वैक्सीनेशन हम कर रहे हैं इस वैक्सीनेशन की रफ्तार को, इस रेट को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके, उसके लिए भारत के पास पैसा है, संसाधन है। What is missing is, लेकिन फिर क्या खो रहा है, कमी किस बात की है कि भाई ठीक है आप कहते हो कि the wherewithal भी हमारे पास है, तो फिर कमी किस बात की है? कमी इस बात की है, जो चीज़ मिस हो रही है वो ये the political will, राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी है। विल का मतलब होता है इच्छा शक्ति, राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी है टू अचीव that, कि कोरोना वायरस वैक्सीनेशन जो प्रोग्राम है इसकी, इसमें हम सफलता हासिल करने के लिए, इसको प्राप्त करने के लिए जिस चीज़ की कमी हो रही है ना वो है राजनीतिक इच्छा शक्ति। राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं है हमारे पास, है ना, यानी कि कुल मिला के जो नेता हैं वो ढीले डाले हैं। Reflected in absent targets and awareness building, reflected का मतलब है जो कि प्रदर्शित हुई, जो कि हमें देखने को मिली है ना। In absent target and awareness building exercises, भाई देखो अवेयरनेस कि भाई क्या किया जाना चाहिए नेताओं के द्वारा, या हम बात करें कि हमारी सरकार के द्वारा क्या किया जाना चाहिए। अवेयरनेस, लोगों में जागरूकता निर्मित करने वाली, बिल्ड यानी निर्मित करना, ज-, लोगों में जागरूकता निर्मित करने वाली एक्सरसाइज यानी गतिविधि, कि भाई लोगों में कोरोना वायरस वैक्सीनेशन को लेकर जागरूकता करने वाली गतिविधियों को बढ़ावा देने की जरूरत है, इंक्लूडिंग वैक्सीन सेफ्टी, लोगों को बताने की जरूरत है शामिल करते हुए कि भाई वैक्सीन की सेफ्टी के बारे में लोगों को बताने की जरूरत है। वैक्सीन साइट्स है ना, कई लोग इस कोरोना वायरस की जो वैक्सीन है इसकी साइट्स से परिचित नहीं है ना, ऑनलाइन उनको कुछ मालूम ही नहीं है। And permissibility of walk in, अब इस शब्द को देखना, इस वॉक इन का क्या मतलब होता है ना, वॉक इन, वॉक इन का मतलब होता है, आप कह सकते हो वॉक इन का मतलब कि भाई कोई भी सर्विस है उसे कस्टमर्स के लिए उपलब्ध कराना बिना किसी अपॉइंटमेंट के, है ना, उसको बोलते हैं वॉक इन, है ना, कि भाई कई वॉक इन क्लिनिक होते हैं ना, तो ये editorial. Permissibility of walk in, भाई अभी क्या कर रखा है हमने, कई तरह के प्रतिबंध लगा रखे हैं, अभी कई तरह के रेस्ट्रिक्शंस हमने लगा रखे हैं, जैसे कि अभी तो हटा दिया, लेकिन पहले क्या था, पहले तो ये था कि अगर आपको वैक्सीन, वैक्सीन, वैक्सीन चाहिए, कोरोना वायरस की वैक्सीन, तो आपको बताना होगा कि भाई आपकी उम्र फला फला है, आपको सर्टिफिकेट लेके आना होगा, आपको कॉमोर्बि-, कॉमोर्बिडिटीज़ दिखानी होगी, फिर चेक किया जाएगा, कॉमोर्बिडिटीज़ का सर्टिफिकेट दिखाना होगा, है ना। अब ये एडिटर कहना चाह रहा है कि परमिसिबिलिटी, कि भाई अलाउ करना चाहिए हमें ऑफ वॉक इन्स, कि हमें सर्विस को जो है इस तरह से उपलब्ध कराना चाहिए कि लोगों को अपॉइंटमेंट न लेना पड़े, है ना। ऑल्सो साथ ही साथ अनलाइक, देखो लाइक का मतलब होता है के समान, अनलाइक उसका उल्टा है। अनलाइक द इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, कि भाई ये जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम होता है, है ना, कि भाई एक तरीके से लोगों को प्रतिरक्षी, लोगों का एक तरीके से उनकी जो इम्यूनिटी है ना उसको बढ़ाने का जो प्रोग्राम होता है, Over reliance on the CoWIN platform, है ना, कि कुछ ज़्यादा ही निर्भर हो जाना किस पे, कोविन प्लेटफॉर्म पे, कि भाई ये जो कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए जो हमने प्लेटफॉर्म निर्धारित किए ना, उन पे कुछ ज़्यादा ही निर्भर हो जाना, has made vaccination into a largely passive. इसने क्या किया है कि ये जो टीकाकरण का हमारा प्रोग्राम है इसको पैसिव बना दिया है। देखो पैसिव का मतलब क्या होता है, पैसिव का मतलब होता है, देखो एक तो होता है एक्टिव, एक्टिव का उल्टा होता है पैसिव। एक्टिव का मतलब होता है बिल्कुल एकदम एक्टिवली, है ना, एकदम आप कह सकते हो कि बिल्कुल एकदम सक्रिय हो जाना, है ना। इस सक्रिय का उल्टा है पैसिव, निष्क्रिय हो जाना एक तरीके से, है ना। Facility based exercise rather than a public health initiative. तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ये पूरा की पूरा जो प्रोग्राम है ना, ये क्या था कि एक तरीके से पब्लिक हेल्थ इनिशिएटिव का मतलब है कि इसको इस तरह से बनाना था, फैसिलिटी बेस्ड एक्सरसाइज, कि भाई सुविधाओं आधारित गतिविधि बना दिया हमने इसे, जबकि तो बनाना क्या था हमें इसे, पब्लिक हेल्थ इनिशिएटिव। इनिशिएटिव का मतलब है पहल, कि भाई कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम को हमें इस रूप में प्रस्तुत करना था कि भाई ये लोगों के पब्लिक हेल्थ के लिए एक पहल है, है ना। Lack of micro planning and outreach activities are further, इस फर्दर का प्रयोग किया जाता है कुछ और ऐड करने के लिए कि भाई ठीक है आपका केस चल रहा है अदालत में, आपने डॉक्यूमेंट्स दिए, कुछ और डॉक्यूमेंट्स फिर आप देते हो तो कहेंगे कि भाई ये फर्दर डॉक्यूमेंट्स और ज़्यादा प्रोवाइड कराए गए हैं ना। तो लैक ऑफ माइक्रो प्लानिंग कि सूक्ष्म स्तर पे प्लानिंग का अभाव, एंड आउटरीच एक्टिविटीज़, आउटरीच का मतलब होता है पहुंचना, कि भाई सूक्ष्म स्तर पे कोरोना वायरस वैक्सीन प्रोग्राम जो है इसकी प्लानिंग का अभाव है, इसके अलावा हम लोगों तक पहुंच नहीं पा रहे हैं ना, आउटरीच एक्टिविटीज़ नहीं कर पा रहे। Are further impacting uptake, impact का मतलब होता है प्रभावित करना, प्रभाव डालना, है ना, इंपैक्ट का मतलब होता है प्रभाव डालना। अपटेक, अपटेक का मतलब है उछाल, तेजी आना, कि कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम में तेजी नहीं आ पा रही है ना, कोरोना वायरस वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो है प्रभावित हो रहा है किसके चक्कर में, कि हमारे पास सूक्ष्म स्तर पे प्लानिंग नहीं है, है ना, हमारे पास आउटरीच एक्टिविटीज़ का अभाव है, ज़्यादा लोगों तक हम पहुंच नहीं पा रहे, इसी गतिविधियों का अभाव है। क्लियरली, स्पष्ट रूप से देयर इज अ केस, इस बात का केस बनता है, है ना, ये मामला बनता है for reach out. Reach out का मतलब है दूर दराज तक पहुंचना, to people to quickly increase vaccine uptake. Editorial कहता है कि भाई अगर हम चाहते हैं to quickly increase vaccine uptake, कि भाई ये जो वैक्सीन है इसमें अगर हम उछाल लाना चाहते हैं और बड़े ही क्विकली, बड़ी ही शीघ्रता से लाना चाहते हैं, तो ज़रूरी है कि हम लोगों तक पहुँचे, है ना, इस बात का केस बनता है। अगर हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वैक्सीन पहुँचे, है ना, तो उसका ये तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि देयर इज ए केस, इस बात का केस बनता है for reaching out to people, कि भाई हमें क्या करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचना होगा ताकि ये जो कोरोना वायरस वैक्सीन है इसमें क्या आ सके, अपटेक आ सके, इसमें जो है उछाल आ सके। अब देखते हैं दूसरा एडिटोरियल। दूसरा एडिटोरियल किस बात से संबंधित है।
देखो हमारी ये जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, इन्होंने क्या किया है, देखो स्टीयर का मतलब क्या होता है, स्टीयरिंग होती है ना, उसके माध्यम से क्या करते हो आप, गाड़ी को दिशा निर्देश देते हो, है ना, गाड़ी को डायरेक्शन देते हो, स्टीयर्ड थ्रू पार्लियामेंट। तो इन्होंने क्या किया है, ये जो निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री हैं, इन्होंने क्या किया है कि पार्लियामेंट से पास करा लिया है ना, पार्लियामेंट से निकाल लिया इसको, है ना, जैसे आप गाड़ी को निकाल लेते हो ना, steered through parliament the finance bill of 2021। एक फाइनेंस बिल है 2021 का, उसमें क्या किए गए हैं, 127 संशोधन किए गए हैं, अमेंडमेंट्स किए गए हैं। अब देखो इसकी खास बात क्या है ना, इस एडिटोरियल में किस चीज़ पे चर्चा की गई है, एन अनइक्वल प्रोविडेंस। इस शब्द को समझते हैं हम, प्रोविडेंस का मतलब क्या होता है। देखो इस प्रोविडेंस का मतलब होता है पूर्व विचार। पूर्व विचार से मतलब होता है कि भाई आप क्या करते हो, एक तरीके से दूर, आप दूरदर्शिता भी कह सकते हो आप, है ना, दूरदर्शिता भी कह सकते हो कि भाई भविष्य में जो कुछ भी हो सकता है ना, कि भविष्य में दुर्घटनाएं हो सकती हैं, कोई कुछ भी हो सकता है, तो उसके लिए आप क्या करते हो, जब टाइमली प्रिपरेशन करते हो ना, उसके लिए पूर्व तैयारी करते हो ना, तो उसको बोला जाता है प्रोविडेंस। तो देखो यहाँ पे प्रोविडेंस से हम क्या बात करने जा रहे हैं, देखो क्या हुआ है, असमान प्रोविडेंस, मॉडिफाइड टैक्स प्रोविजन, कि भाई क्या किया गया है इस फाइनेंस बिल 2021 में, modified tax provision on PF, कि भाई ये जो पीएफ होता है आपका, एक तरीके से जो रिटायरमेंट के बाद आपको मिलता है ना, प्रोविडेंट फंड जो होता है, उससे संबंधित टैक्स के जो प्रावधान हैं उनमें थोड़ा सा संशोधन किया गया, उनको परिवर्तित किया गया है ना। तो ये जो परिवर्तन किया गया है ना, modified tax provision on PF income, कि लोगों की जो पीएफ इनकम होती है उससे जुड़े हुए जो टैक्स प्रावधान हैं उनमें कुछ परिवर्तन किया गया है। तो ये जो परिवर्तन है, ये परिवर्तन भेदभाव करते हैं किन लोगों के खिलाफ, अगेंस्ट नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, कि नए पीएफ, नई, नए पीएफ इनकम से जुड़े हुए टैक्स के जो प्रावधान हैं वे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ में और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ में भेदभाव करते हैं, है ना। ये एडिटोरियल, इस एडिटोरियल में इसी बात पे चर्चा की गई है पूरी की पूरी, है ना।